नमस्कार मैं हूँ BS Olanki और आप देख रहे हैं Allrounder BSS हमारे YouTube चैनल Allrounder BSS में आप सभी का हार्दिक स्वागत हैं आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 2016 के एक Qution PEPER के बारे में वैसे हम बात करने वाले हैं नवदे विडियाले एंटरेंस एक्जामें पूछे जाने वाले पेरेग्राफ के बारे में जैसे की इस वार का जो पैटन है आपका वो पैटन क्या कहता है कि 40 Qution Mental Ability के 20 Qution Mathematics के और पीछे जो 20 Qution बचते हैं वो आपके Language के होंगे तो इस बार Language जैसे की देखिए आपके Hindi भी हो सकती है आपके English भी हो सकती है या फिर जो आपने चूच की वो Language हो सकती है मैं आज ये जो आपको बता रहा हूँ ये 2016 में एक Qution पूछा गया है ये जो मैंने बोड़ पर पूरा का पूरा पेरेग्राफ दिखा है ये पेरेग्राफ 2016 में पूछा जा चुका है आपके एक्जाम में कुल 5 पेरेग्राफ पहले पूछे जाते थे लेकिन इस बार साइद आपके 4 पेरेग्राफ ही पूछे जाएंगे इस प्रकार के आपके सामने 4 paragraph होंगे और इन 4 paragraphs के उपर 5 questions आपको पूछे जाएंगे उन questions का answer आपको इन में से छांट कर देना है तो अब ये कैसे solve किया जाता है मैं English के बारे मैं आपको बता रहा हूँ और जल्द ही मैं आपको हिंदी के बारे में भी एक बता दूँगा ये मैं आपको practice के लिए बता रहा हूँ कि किस प्रकार से आप बिना वक्त ज़्यादा बर्बात किये हुए इन्हें solve कर सकते हैं तो वीडियो को लाक्स तक जरूर देखे हैं यहां पर सबसे पहले मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि अगर आपके पास 2016 का question paper है तो प्लीज आप एक वार क्यूशन वेपर कोल दीजिए उसमें 2016 का जो क्यूशन वेपर है उसमें आप English का यह वाला paragraph कोल दीजिए अगर आपके पास ना हो तो यह board पर लिखा हुआ है आपके सामने तो इस प्रकार से जो यह हैं क्या लिखा हुआ है मैं आपको पढ़ कर सुनाता हूँ क्या लिखा हुआ है Pinku was walking through a forest He had a bag of mangoes After some time he felt tired He took shelter under a tree and soon felt asleep After a while he felt that someone was trying to snatch his bag of mangoes He woke up and caught the person It was a witch who tried to frighten Pinku and ran away But Pinku was strong and brave He chased the witch and caught her The witch removed her mask He told Pinku that she was a poor and old widow She had nobody to take after her Therefore she used to lie in the forest She used to wear masks to frighten people And take away their belongings Pinku took pity on her and gave her the bag of mangoes To be honest, this is how you could do it This is how you could do it But that is how you could do it Pinku is in the forest Pinku is in the forest The new thing here is how you can do it A little bit You can do it It's pretty much I think it's a good thing But if it all It's pretty much Ginger समय तक जब वो ले के जाता है तो वो थोड़ा सा ठक जाता है तो वो क्या करता है कि एक पेड़ के नीचे जाकर बैठ जाता है तो देरे देरे उसको नीद आ जाती है थोड़े ही वक्त बाद उसको फील होता है उसको महसूस होता है कि उसका जो बैग है उस बैग को कोई लूट रहा है इसका मतलब क्या है लूट ना उस बैग को कोई लूट रहा है तो वो जो पींकू था वो पींकू उट जाता है जैसे ही वो पींकू उटता है तो एक जो विच थी विच का मतलब क्या होता है which एक बहुत ही अच्छा वर्ड है साइधा आपको इसकी मीनिंग ना मालूम हूँ which which का मतलब होता है डायन एक औरत होती है उसको कहा जाता है तो वो जो होती है वो पिंकु को पिंकु को फ्राइटेन करने की कोशिज करती है फ्राइटेन का मतलब फ्राइटेन फ्राइटेन का मतलब क्या होता है पताइए डराने की कोशिज करती है और पिंकु से दूर भाग जाती है बट पिंकु वाज श्ट्रॉंग एंड ब्रेव लेकिन जो पिंकु था वो बहुत ही मजबूत और बहादूर था मतलब की जब वो विच वहाँ से भाग रही थी तो पिंकु ने उसका पीच्छा किया और पीच्छा करते हुए वो उस तक पहुँच कर उसने उसको कॉट कर लिया फिर क्या होता है दो विच रिमूड हर मास्क यानि की जो विच थी उसके मुँँ पर एक मास्क था तो उसने अपने मुँँ से वो मास्क निकाल दिया अब देखिए उसने पिंकु से कहा कि वह एक गरीब और बुड़ी विद्वा है विद्वा का मतलब विद्वा अब ये क्या होता है वो औरत जिसके पती की पहले ही मिर्ट्य हो चुकी है उसको विद्वा का जाता है या फिर विद्वा का जाता है मतलब कि जब वो विद्वा हुई थी उसके बाद से उसका रहन सान करने के लिए या फिर उसकी सायता करने के लिए कोई भी पिछे नहीं था फिर क्या होता है therefore she used to live in the forest और इसी कारण इसी कारण से उसने जंगल में रहना पसंद किया she used to wear mask to frighten people और उसने mask पहन कर लोगों को frighten करने की कोशिस की और उनका जो भी सामान है वो सामान वहां से lootने की कोशिस की लाश्ट में क्या होता है pinku took pity on her यानि की pinku जो होता है वो उस पर भावुक हो जाता है क्या हो जाता है भावुक और वो जो अपना mango का बैग होता है वो उस औरत को दे देता है तो ये एक छोटी सी गटना होती है तो इसके बारे में यहाँ पर लिखा गया है लेकिन अब बात यह आती है कि सर क्या हमें एक्जाम में इस पूरे paragraph को पढ़ना पड़ेगा क्या ऐसी कुछ shortcut है जिससे कि हम वो 5 question easily solve कर सके तो सबसे पहले तो देखिए सबसे पहला question क्या पूचा गया है question यह पूचा गया है why did pinku take shelter under a tree मतलब की pinku ने पेड के नीचे विश्राम क्यों किया सबसे पहला option है he wanted to sleep he wanted to eat mangos it was very hot he was tired तो अब यहाँ पर आप अगर इस पूरे paragraph को पढ़ते हो तो साइद आपको 2 या 3 मिनिट लग सकते हैं और साइद कुछ याद भी ना रही तो आपको सबसे पहला काम क्या करना है उस question की और जाना है सबसे पहला question क्या कहता है कि why did pinku take shelter under a tree मतलब की pinku ने उस पेड के नीचे विश्राम क्यों किया तो भही यहाँ से हम करते हैं यहाँ से लेकर यह देखिए क्या कहता है after some time he felt tired he felt tired he took shelter मतलब की जब वो ठक जाता है तो वो आश्रम के लिए या फिर विश्राम के लिए पेड के नीचे जाता है तो इसलिए हमारा आंसर क्या होता है felt tired तो पहले का आंसर क्या हो गया felt tired इसी प्रकार से second question क्या कहता है the witch was trying to यानि कि जो औरत थी वो क्या करने की कोशिश कर रही थी पहला climb up the tree मतलब की पेड के उपर चड़ने की कोशिश दूसरा hit pinku यानि कि pinku को मारने की कोशिश या फिर पीटने की कोशिश तीसरा take the bag of mangos यानि कि जो आम का bag था उसे लेने की या चोथा slip under the tree या फिर पेड के नीचे सोने की तो यहाँ पर यह पूच रहा है कि जो witch थी वो क्या करने की कोशिश कर रही थी तो यह देखिए अब यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर इसने क्या लखा है after a while he felt that someone was trying to snatch his bag देखिए snatch his bag और इससे पहले इसने लिखा है someone तो अब हम जानते हैं कि यह जो someone है यह कौन है यह witch है यह कौन है witch है यानि कि जो witch था या जो witch थी वो उसके bag को लूटने की कोशिश कर रही थी या फिर उसके bag को लेने की कोशिश कर रही थी तो यहाँ पर यही पूटरा है कि जो witch थी वो क्या करने की कोशिश कर रही थी तो इसका option होगा तीन नमबर वाला मतलब कि दूसरे question का answer यह होगा कि वो उसके bag को लेने की कोशिश कर रही थी अब देखिए next question क्या कहता है पिंकू was a अब देखिए ये question कह रहा है कि पिंकू क्या था तो देखिए पहला दिया हुआ है a lazy boy दूसरा दिया हुआ है shy boy तीसरा दिया हुआ है curious boy और चोथा दिया हुआ है weak boy तो सबसे पहले तो हमें इन सबका अर्थ आना चाहिए इन सबका मतलब आना चाहिए तो सबसे पहला यहाँ पर दिया हुआ है lazy boy क्या दिया हुआ है lazy boy इसका मतलब होता है आलसी लड़का आलसी लड़का यानि कि जिसको कोई भी काम करने में रूची नहीं हो बिल्कुल सोता रहे दूसरा दिया हुआ है साई बॉय क्या दिया हुआ है साई बॉय इसका मतलब होता है सर्मिला सर्मिला लड़का मतलब कि जिसको किसी भी बात से किसी भी व्यक्ति से बात बात पर सर्म आती हो तीसरा इसने लिखा है क्यूरेजियस बोई तीसरा लिखा है क्यूरेजियस बोई क्यूरेजियस बोई इसका मतलब होता है सहासी, बहादूर, हिम्मत वाला लड़का और चौछा जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है weak boy weak का मतलब होता है कमजोर तो weak boy तो आप बताइए क्या होगा इसका क्योंकि देखिए इसने खुला लिख दिया है but but pinku was but pinku was strong and brave strong and brave का मतलब मजबूत और बहादुर तो यहाँ पर curious हमारा सही आंसर होगा तो हमें कुछ words की meaning भी आनी चाहिए चलिए next question the witch was यानि कि जो witch थी वो क्या थी a bad woman an old lady a poor and old widow यह चोथा very strong तो देखिए जो witch थी इसने last में क्या कहा था इसने last में कहा था he was sorry she was a poor and old widow she was a poor and old widow तो हमारा यह answer हमें choose कर लेना है इसी प्रकार से next question क्या कहता है the opposite word of brave is the opposite word of brave is मतलब की जो यह यहाँ पर word लिखा है brave यह brave जो word लिखा है इसका opposite क्या होगा इसका antonym क्या होगा तो यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको इसका पहले मतलब आना चाहिए तो इसका मतलब क्या होता है साहसी क्या होता है बहादूर या फिर साहसी जिसके अंदर हिम्मत हो तो इसका उल्टा क्या होगा जिसके अंदर हिम्मत ना हो जो जो साहसी ना हो तो यहाँ पर चार word दिये हुए है सबसे पहला जो वर्ड दिया हुआ है चलिए मैं यहां से इसको मिटाता हूं थोड़ा सा उपर से कि वीडियो को लास्ट तक आप जरूर देगेगा मैं एक और चीज भी आपको इसमें बताऊंगा कि आपको इसे कैसे सॉटकट्री सॉल करना है सबसे पहला वर्ड दिकहा है जेंटल दूसरा वर्ड दिकहा है कोड चलिक है कोड तीसरा वर्ड दिकहा है Thin चौथा वट लिखा है Kind तो देखिए यहाँ पर जो Gentle लिखा है इसका मतलब क्या होता है ये बताईए Gentle का मतलब क्या होता है फिर है Quad फिर है Thin और फिर है Kind तो आप इनका मतलब मुझे बताईए जल्ली से आप वीडियो के नीचे comment box में लिखिये की gentle, cadre का मतलब क्या होता है यहाँ पर gentle का मतलब होता है surgeon, good squad का मतलब होता है kayak और chin का मतलब होता है पतला कांण का मतलब होता है दयालू तो यहाँ पर आप देख सकते है कि gentle इसका मतलब क्या है सजन व्यक्ति यानि कि जो सांत व्यक्ति रहता है हर काम में अच्छा रहता है उसको कहा जाता है सजन लेकिन यहाँ पर हमसे क्या पुछा गया है कि brave का उल्टा क्या होगा जो brave लिखा है जिसका मतलब होता है बहादूर तो बहादूर का उल्टा हमेशा क्या होता है कायर और यहाँ पर इसका जो word है वो है quad quad का मतलब होता है कायर तो हमारा answer भी सही हो गया तो अब आपको वहाँ पर कैसे करना है देखिए परिक्षा में क्या करना है आपको परिक्षा में यह करना है कि पहले तो आप paragraph को अगर आपको paragraph समझ में आ रहा है तो एक या दो मिनिट में आप paragraph पूरा पढ़ लो आराम से फटा पढ़ पढ़ लो ऐसे की वाज यसे जो भी है एक परा पूरा पढ़ लो फिर उसकी अगर meaning आपको आ रहे है मतलब कि पिंकू ने पेड के निचे आश्रे क्यों लिया या फिर वहाँ पर विश्राम क्यों करने लगा तो ये तो अगर हमने पहले ही paragraph पढ़ लिया होता तो हमें मालूम बढ़ जाता कि वो चलते चलते ठक चुका था इसलिए उसे पेड की निचे रुकना पड़ा तो इसी प्रकार से आपको इन ही मैसे चूज करना है और एक मैं फायदे की बात बता देता हूँ जो भी आपके question होंगे यानि कि जो सबसे पहला question है उसका जो answer होगा पहले question का जो answer होगा वो पहली line से आपको check करना है नीचे जाना कि कोई जरूरत नहीं है पहले question का answer या पहली या दूसरी ही line में आपको मिल जाएगा दूसरे question का answer आपको उसके बाद वाली जो आती है line उसमें आपको मिल जाएगा फिर ऐसे ऐसे आपको नीची नीचे जाते रहना है ऐसमें कोई दिक्कत नहीं होगी ओके तो इस प्रकार से आपके पेरगराफ आएंगे आपको शॉल करना है मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को कीज़ेगा लाइक और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल और वी एसस पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और पास मैं बेल अकिन को पैस करना बिलकुल मत भूलेगा मिलते हैं आपसे हमारे किसी ऐसी नेक्स्ट खास वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद वंदे मातरम जै भारत धन्यवाद